नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आज बात करेंगे Delhi Police की। और Delhi Police का इसलिए क्योंकि उनकी जो रणनीति है, उनके जो तरीके हैं दिल्ली हिंसा को कंट्रोल करने का, वो जितनी भी तारीफ़ करें वो कम है और उनकी तारीफ़ की जो है ये बात बनती भी है। और वो इसलिए कि आपने देखा होगा कि दिल्ली हिंसा को लेकर Delhi Police पर बहुत सारे सवाल रहे हैं और इस बीच Delhi Police के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती ये भी थी कि आखिर वो इन तमाम सवालों से वो कैसे बचेंगे। लेकिन उनके कुछ ऐसे घटनाएं सामने आई हैं, उनके कुछ ऐसे वीडियोस सामने आए, उनके कुछ ऐसे जो है सीसीटीवी तोड़ने के वीडियो सामने आए, जिस वजह से उन पे आरोप लगते रहे कि Delhi Police जो है एक बिहार और यूपी पुलिस की तरह हो गई है, क्योंकि राजधानी दिल्ली में कानून व्यवस्था का ये हाल है। लेकिन उसके बाद आज Delhi Police ने एक बहुत अच्छा जो है एक अपना रास्ता अपनाया है, जिससे जो लोग हिंसा में शामिल थे, जिससे जो लोग हिंसा को करवाने में मौजूद थे, दिल्ली हिंसा की बात कर रहा हूँ मैं, उन तमाम लोगों को अब पकड़ने का एक आसान सा तरीका Delhi Police ने बनाया है, जो मुझे लगता है कि तमाम लोग इन Delhi Police की तारीफ़ करेंगे। और वो क्या है मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने Delhi Police ने फिल्मी एक्शन में, फिल्मी एक्शन में, जी हाँ, फिल्मी एक्शन में अब आरोपियों को पकड़ने की उन्होंने कोशिश की है और उन्होंने मुहिम चालू किया है। वो क्या है वो हम आपके सामने रखते हैं। भले ही उन्होंने फिल्म के अक्षय कुमार यानी एक्टर अक्षय कुमार का उन्होंने जो है उनके फिल्म का एक पोस्टर लिया है जिसका नाम सूर्यवंशी है, और उसमें उन्होंने फिल्म एक्शन के रूप में ही उन्होंने कहा है और लोगों को जो है इत्तला भी किया है, सोशल मीडिया पे उन्होंने पोस्ट भी किया है और बहुत ज़्यादा वो वीडियो पॉपुलर भी हो रहा है और वायरल भी हो रहा है, ताकि लोग उस वीडियो को जितना देखेंगे उतना ही लोग समझेंगे और जो लोग दिल्ली हिंसा को बढ़ावा देने में, दिल्ली हिंसा को बढ़ाने में जो लोग थे, जो लोग शामिल थे, उन लोगों के साथ कार्रवाई की जाए और Delhi Police को उन तमाम आरोपियों को पकड़ने में जो है मदद मिलेगी। तो Delhi Police ने खास करके कहा भी है उन्होंने इस वीडियो में जो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है और जो एक पोस्टर है, एक आप कह सकते हैं एक एक पिक्चर है जिसको पोस्ट किया गया है और उन्होंने समझाया भी है। आप देख सकते हैं साथ में तस्वीरें चल रही हैं किस तरह से Delhi Police ने अपनी तमाम कोशिशों को जो है पूरी तरह से इन तमाम आरोपियों को पकड़ने के लिए उन्होंने किया है। और बहुत अच्छी बात भी है क्योंकि दिल्ली हिंसा जो हुई है ज़्यादातर सोशल मीडिया का यूज़ किया गया है। सोशल मीडिया पे जो अकाउंट्स थे उसके फेक अकाउंट्स का यूज़ किया गया है और इसीलिए इन्हें फेक न्यूज़ पे कार्रवाई करने के लिए Delhi Police ने ये मुहिम चलाया है। और ये मुहिम मुहिम मुझे लगता है कि ज़्यादा हद तक अच्छा साबित होगा और शायद वो गुनहगार उन तमाम गुनहगार को और उन तमाम जो इंसाफ मांगने वाले लोग हैं उनके लिए कुछ अच्छा बेटर होगा। और ये आप जान रहे हैं कि ये तमाम जो गुंडे लोग थे, ये जो हिंसा करने में बाहर से यूपी से भी कई ऐसे लोग थे जो दिल्ली में आए थे, इन लोगों के साथ हम तमाम लोग चाहते हैं कि ये आरोपी पकड़े जाएं और इन जो जिन मासूमों की जान गई है उनके जान का जो है बदला इस मुहिम के रास्ते कम से कम मिल जाए। तो Delhi Police आप सबको सलाम, लेकिन आपकी जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी पे आप हंड्रेड परसेंट रहे, इसकी गारंटी के लिए कुछ न कुछ आपको काम करने इसलिए होंगे क्योंकि पिछले कुछ दिनों से ही नहीं, पिछले कुछ महीनों से लगातार आप पे सवाल होते रहे और आप हमेशा सवाल में घिरते रहे हैं। लेकिन इस मुहिम से मुझे लगता है कि शायद Delhi Police के का जो सम्मान है वो फिर से एक बार वापस आ जाएगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9news। नमस्कार।